दिली की मुख्य मंत्री अर्विन की जुवाल ने फिर एक बार जनता से भावुक होकर एक अपील की है केज़वाल के जेल वापस जाने का समय नजदी का रहा है इसी के चलते केज़वाल बोले कि जब वो जेल जाये तो लोग उनके परिवार का ध्यान रखे खासकर उनके माता पिता का उन्होंने ये आशंका जाहर की कि इस बार उनके साथ पिछली बार से जादा बत्तर बरताव किया जाएगा और अगर देश बचाने में उनके प्राण भी चले जाए तो उन्हें इसका कोई गम नहीं केजरिवाल एक प्रेस कॉंफरेंस में एक सुप्रीम कोट का आभार भी जताया और बोला की दो दिन बाद मुझे सरेंडर करना है पता नहीं ये लोग मुझे और कितने समय तक अंदर रखेंगे जेल के अंदर तो कई दिनों तक मेरे इंसुलिन के इंजेक्शन भी बन कर दिये गए जिससे मुझे बहुत तकलीफ हुई और बहुत जादा बजन कम हो गया पता नहीं ये लोग मेरे साथ ऐसा क्यों करना चाहते हैं मैं सरेंडर करने के लिए तीन बज़े घर से निकलूँगा केजरिवाल बोले कि इस बार मुझे ज़्यादा परिशान किया जा सकता है लेकिन मैंने अपने दिल्ली के लोगों को भरोसा दिया है कि उनका कोई कामकाज नहीं रुकेगा आप अपना खयाल रखना मुझे जेल में आपकी चिंता रहेगी तो आप खुश रहेंगे तो आपका केजरिवाल भी खुश रहेगा और आपके सारे काम चलते रहेंगे मैं चाहे कहीं भी रहूं लेकिन दिल्ली के काम नहीं रुकेंगे आपकी फ्री बिजली, मोहला क्लीनिक, फ्री दवा, फ्री बस यात्रा सभी काम चलते रहेंगे मैं लोटते ही सभी माता बहनों को एक हजार रुपे देने की शुरुआत करूँगा केज़वाल आगे बोली कि आज मैं अपने परिवार के लिए कुछ मांगना चाहता हूँ मेरे माता पिता बहुत बुड़े हैं साथ ही मेरी माँ बहुत ही बिमार है मुझे हमेशा उनकी चिंता लगी रहती है तो आप उन लोगों के लिए भगवान से दुआ करना दुआओं में बहुत ताकत होती है और मुझे भरोसा है कि उससे मेरी माँ जरूर स्वास्ति होगी मेरी पतनी बहुत ही मजबूत है और मेरे जिन्दगी की हर मुश्किल में उन्होंने मेरा साथ दिया है जब कोई भी मुश्किल का समय आता है तो मेरा पूर्य परिवार एक जूट हो जाता है आप सभी ने मुश्किल में मेरा परिवार की तरहां साथ दिया है अभी हम सब मिलकर ताना शाहि के खलाफ लड़ रहे हैं आप सभी की प्रातनाओं की वज़ा से मैं जिन्दा हूँ और आपका आश्रुवाद मेरी रक्षा कर रहा है आखिर में आपसे यही कहूँगा कि भगवान ने चाहा तो आपका ये बेटा जल्द वापस आएगा आईए अब आपको अर्विंद की जुरुवाल ले और क्या कुछ कहा प्रेस कॉन्फरेंस के दोरान आपको सुनाते हैं नमस्कार माननिये सुप्रीम कोट ने मुझे चुनाव प्रचार करने के लिए 21 दिन की महलत दी थी कल 21 दिन पूरे हो रहे हैं परसों मुझे सरिंडर करना है परसों वापस मैं तिहाड जेल चला जाओंगा मुझे नहीं पता ये लोग इस बार कब तक मुझे जेल में रखेंगे पर मेरे होसले बुलंद है देश को तानाशाही से बचाने के लिए जेल जा रहा हूँ इसका मुझे फक्र है इन्होंने मुझे कई तरह से तोड़ने की कोशिश की जुकाने की कोशिश की मुझे चुप करने की कोशिश की लेकिन ये सफल नहीं हुए जब मैं अभी जेल में था तो इन्होंने कई तरह से मुझे परताडित किया इन्होंने मेरी दवाईयां रोक दी, मैं 20 साल से serious diabetes यानि शुगर का मरीज हूँ, पिछले 10 साल से मुझे रोज insulin के injection लगते हैं, रोज मेरे पेट में 4 बार injection लगते हैं, जेल में इन्होंने कई दिन मेरे insulin के injection बंद कर दिये, मेरी शुगर 3700 तक पहुंच गई, इतने दिन तक शुगर इतनी हाई रहे, तो kidney और liver खराब हो जाते हैं, पता नहीं ये लोग क्या चाते थे, इन्होंने ऐसा क्यों किया, जेल में मैं 50 दिन था, इन 50 दिनों में मेरा 6 kg वजन कम हो गया, जब मैं जेल गया तब मेरा वजन 70 kg था, आज 64 kg है, जेल से छूटने के बाद भी हमारी का भी संकेत हो सकता है, कई टेस्ट करवाने की जरूरत है, मेरे यूरिन में भी किटोन लेवल बहुत ज्यादा हो गया है, परसो मैं सरंडर करूंगा, सरंडर करने के लिए लगबग दोपहर 3 बज़े अपने घर से निकलूंगा, हो सकता है ये इस बर मुझे और ज्य बिजरिवाल भी खुश रहेगा, मैं बेशक आपके बीच नहीं होंगा, लेकिन आप चिंता मत करना, आपके सारे काम चलते रहेंगे, मैं चाहे जहां रहूं, अंदर रहूं, बाहर रहूं, दिली के काम नहीं रुकने दूँगा, आपकी फ्री बिजली, महला क्लिनिक, अस बाजार रुपे देने के भी शुरुआत करूँगा, मैंने हमेशा आपके परिवार का बेटा बन के अपना फर्ज निभाया है, आज मैं अपने परिवार के लिए आप से कुछ मांगना चाहता हूं, मेरे माता-पिता बहुत भुजूर गये हैं, मेरी माँ बहुत बिमार र रहती है, मेरे पीछे से मेरे माता-पिता का ख्याल रखना, उनके लिए दुआ करना, भगवान से प्रार्थना करना, दुआ में बड़ी ताकत होती है, आप मेरी मा के लिए रोज प्रार्थना करेंगे, तो वो ज़रूर स्वस्थ रहेंगी, मेरी पतनी सुनीता बहुत मज हैं, उन्होंने जिन्दीकी के हर मुश्किल वक्त में मेरा साथ दिया है, जब मुश्किल वक्त आता है, तो पूरा परिवार एक जुटो जाता है, आप सबने मुश्किल वक्त में मेरा बहुत साथ दिया है, हम सब मिलके तानाशाही से लड़ रहे हैं, देश को बचाने के लिए यदि मुझे कुछ हो जाए यदि मेरे प्रान भी चले जाए तो गम मत करना आपकी प्राथनाओं की वज़े से ही आज मैं जिन्दा हूँ और आगे भी आपका आशिरवाद मेरी रक्षा करेगा अन्प में बस यह कहना चाहता हूँ भगवान ने चाहा तो आपका ये ब पीटा बहुत जल्द वापस आएगा जय हमाँ